तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखिए गूगल का क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे हमको सर्च करना है Aibe। तो यहाँ पे हम simply AIBE search करते हैं, Aibe type किया, अब उसको क्लिक, उस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको पहले मैं दिखा दूँ, जब Aibe search करेंगे तो सबसे ऊपर जो है ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी। उसके बाद से बार काउंसिल ऑफ इंडिया का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी। उसके नीचे आएंगे तो aibe17 से रिलेटेड जो है, जो जानकारी है BCI के ऑफिशियल वेबसाइट पे वो आ जाएगी, यानी ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन का जो जानकारी है वो आ जाएगी। उसके बाद से उसके नीचे हम आएंगे तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है register dot C B T exams dot in. यहाँ पे देखिए लिखा है application for all India bar examination aibe17 home. तो इसी पर आपको क्लिक करना है, तो इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। इस पर क्लिक कर लिया। अब देखिए ये आ गया Aibe का ऑफिशियल साइट जहाँ से आपको फॉर्म भरना है। तो यहाँ पे फर्स्ट स्टेप में साइन अप करना है, सेकंड स्टेप में जो है registration form को फिल करना है, यानी अपने डॉक्यूमेंट्स भी यहाँ पे अब आपको अपलोड करने हैं, और लास्ट स्टेप जो है यहाँ पे थर्ड स्टेप जो है पेमेंट का है। तो सबसे पहले हम लोग जो है साइन अप कर लेते हैं। तो साइन अप पे क्लिक करेंगे, उसके बाद से आगे की प्रोसेस हम लोग करेंगे। तो चलिए हम लोग उस पर क्लिक कर लेते हैं। नेक्स्ट स्टेप, तो देखिए ये साइन अप पहला स्टेप था। सेकंड स्टेप में आपको क्या क्या फिल करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, यहाँ पे दिया हुआ है, तो इसको भी देख लिया जाए। Fill all the required fields in the registration form. Fill educational qualification details prescribed for applied course, यानी कि एजुकेशनल जो क्वालिफिकेशन है आपको वहाँ पे सारी चीज़ें भरनी है। पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ रहेगा, J P G R P N G में फॉर्मेट में मैक्सिमम एक एम बी तक। सिग्नेचर होगा जो कि जे पी जी या पी एन जी फॉर्मेट में होगा, एक एम बी तक मैक्सिमम जो साइज होगी उसकी एक एम बी तक होगी। After you click on previous preview and submit button, then you will be redirected to preview application page. उसके बाद से आपको प्रीव्यू और सबमिट बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद से प्रीव्यू एप्लीकेशन पेज आ जाएगा वहाँ पे। After submission of online application successfully candidates are required to pay application fee, यानी कि अगर आपका रजिस्ट्रेशन जो है सक्सेसफुली सबमिट हो जाता है तब आपको जो है, जो है फीस पेमेंट करना आवश्यक हो जाता है। अब नेक्स्ट स्टेप देख लेते हैं। नेक्स्ट स्टेप में ये देखिए जो फीस से संबंधित है, यहाँ पे लिखा हुआ है पेमेंट। पेमेंट कैसे करना है, click on proceed to payment button to complete your payment if applicable. If the payment of the fee is made through online e-payment and due to some difficulty the, the candidate is not sure whether the payment is processed or not, then please use login tab to enter in your login account and you check your previous transaction status option to check whether you payment your payment is successful or not. तो ये कह रहा है कि अगर आप पेमेंट जो है कर रहे हैं ऑनलाइन और कोई डिफ़िकल्टीज आ रही है, आपका पेमेंट हुआ कि नहीं ये आपको पता नहीं चल रहा है, तब जो है आपको फिर से जो है आपको जो है अपना ईमेल, अपने जो है अकाउंट को है लॉगिन करना है। उसके बाद से जब अकाउंट लॉगिन करेंगे तो एक ऑप्शन होगा check your previous transaction status, तो उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद से वहाँ पे आप चेक कर लेंगे कि आपका ट्रांजैक्शन हुआ है, पेमेंट हुआ है या नहीं हुआ है। उसके बाद से जो नेक्स्ट स्टेप होगा उसके बाद से ये होगा कि download and retain a copy of online application form for future reference. उसके बाद से आपको जो है जब फीस पेमेंट हो जाएगा तो आपको डाउनलोड कर डाउनलोड कर लेना है फॉर्म को, पूरी डिटेल को, ताकि फ्यूचर में कोई दिक्कत हो तो आप उसको सॉल्व कर सकें। अब यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नाउ पर क्लिक कर, तो जैसे ही अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले इस तरीके का जो नेक्स्ट पेज ओपन होकर आपके सामने आएगा। तो सबसे पहले आपको अपना नाम लिखना है, जैसे यहाँ पे लिखा हूँ मैं, नाम सेम उसी तरीके से होगा जिस तरीके से आपके इनरोलमेंट सर्टिफिकेट पे छप के आया है, यानी जिस स्पेलिंग में वहाँ पे होगा सेम उसी तरीके से यहाँ पे फिल करना है, कोई मिसमैच नहीं होना चाहिए। कैटेगरी यहाँ पे डालेंगे, फिर जेंडर यहाँ पे डालना है। यहाँ पे अगर डिफरेंटली एबल्ड हैं तो उसको भी चूज कर लेना है आपको। नेक्स्ट जो है इनरोलमेंट नंबर डालना है। इनरोलमेंट नंबर मीन्स आपने स्टेट बार काउंसिल में रजिस्ट्रेशन कराया है तो जो इनरोलमेंट नंबर मिला है उसको यहाँ पे फिल करना है। और स्टेट बार काउंसिल यानी जिस भी स्टेट बार काउंसिल में आपका इनरोलमेंट है उस स्टेट बार काउंसिल का यहाँ पे नाम लिख देना है। कैंडिडेट टाइप मतलब यह है कि अगर फर्स्ट टाइम बैठ रहे हैं तो फ्रेश डालिएगा, अगर इसके पहले भी Aibe में बैठ चुके हैं तो रिपीट वाला ऑप्शन चूज करिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, अपना डेट ऑफ बर्थ आपको डालना है। डेट ऑफ बर्थ के बाद से हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट पेज पे जो है चलते हैं और देख लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए आपको मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर जो है आपको जो है इस नंबर को जो है परमानेंटली अपने पास रखना है, कभी भी इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। उस पर आपका जो है ओटीपी जाता है। उसके बाद से अल्टरनेट मोबाइल नंबर डालना है, कोई ज़रूरी नहीं है, अगर मोबाइल अल्टरनेट नहीं है, नंबर नहीं है तो इसको नहीं डाल सकते हैं, नहीं डालेंगे तभी काम चल जाएगा। ईमेल एड्रेस एड्रेस यहाँ पे आपको डालना है और mobile number email address permanent होना चाहिए, आपका अपना होना चाहिए, क्योंकि जो भी कम्युनिकेशन होगा, जो भी बातचीत आपकी बार काउंसिल ऑफ इंडिया से Aibe exam के संबंध में होगी, Aibe exam form के संबंध में होगी, जो ईमेल आईडी आप डालेंगे, जो आप मोबाइल नंबर यूज़ करेंगे, उसी के थ्रू जो है आपका कम्युनिकेशन उनके साथ होगा। तो इसलिए दोनों चीज़ें आपके पास परमानेंट होना चाहिए, मोबाइल नंबर आपका होना चाहिए, ईमेल आईडी आपका होना चाहिए, पासवर्ड वगैरह भी आपको पता होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट, जब ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डाल देंगे तो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों पे जो है ओटीपी आएगा, दोनों को यहाँ पे वेरीफाई कर लिया जाएगा और यहाँ पे अपना ओटीपी डाल के आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपका लॉगिन का जो फर्स्ट स्टेप है वो पूरा हो जाएगा। उसके बाद से आपको जो है फॉर्म में फॉर्म जो है भरना है, डिटेल भरना है। डिटेल ज़्यादातर आपने यहाँ पे भर दिया है। सेकंड जो फेज होगा जिसमें आपको फॉर्म जो है कंप्लीट करना है, वहाँ पे जो अपने फॉर्म को पीडीएफ में जो है वहाँ पे अपने फ़ोटो को, साइन को अपलोड करना है सेकंड स्टेप में। उसके बाद जब वहाँ पे सारी चीज़ें हो जाएगी तो थर्ड स्टेप में आपको पेमेंट करना होगा। तो इस तरीके से आप जो है जो है Aibe का registration form fill कर सकते हैं।
उम्मीद करता हूँ जो भी जानकारी दिया हूँ इससे आप संतुष्ट होंगे। Aibe exam form के बारे में जो भी चीज़ें आपको पूछना है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं हर एक कमेंट को पढ़ता हूँ, प्रॉपर आपको रिप्लाई भी देता हूँ। इसलिए जो भी समस्याएं हैं कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसका उत्तर ज़रूर दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।